गौतम गंबीर के एंट्री अब स्वैक से हो गई है क्योंकि आते ही उन्होंने श्री लंका के अगेंज clean sweep करवा दिया है अब लग तो रहा है कि ये इंडन cricket का golden era स्टार्ट होने वाला है जा चीजे पूरी तरह से पलटने वाली है श्री लंका के आगें T20 सीरी से पहले सब बोल रहे थे कि सूर्य डिजर्विंग कैप्टन है या नहीं हार्दिक को मिलनी चाहिए थी कैप्टन सी गंबीर के अंदर हमारा chapel era स्टार्ट हो जाएगा अब कटम हो गए है न सारे सवाल क्योंकि सूर्य की कैप्टन सी में इंडिय टीम ने आगी लगा रखी है पहला T20 हुआ तो वहां तो इंडिया वन साइड़ेड चीता फिर दूसरे T20 में एक और वन साइड़ेड मैच आगी T20 क्लोज गया सूपर अवर हुआ बट अलजीमेटली जीता किस ने हमने एंड गंबीर की एक स्ट्राटेजी साफ है कि उनको टीम में बहुत सारे बॉलिंग आप्शन चाहिए जो आपके लिए बहुत अच्छा वर्क भी कर रहा है एंड इवन ये भी है कंबीर और सूर्या की इस जोडी से ड्रेसिंग रूम का महौल भी ठीक है इवन सूर्या और हार्दिक के बीच भी कुछ बिगड़ा हुआ नहीं दिख रहा है और हार्दिक सूर्या की कैप्टन सी में खेले करें कमफरेबल दिख रहे है मानते हैं कि गंबीर को उनके करियर के दोरान इतना क्रेडिट नहीं मिला पर बॉस यहां तो बनता है क्योंकि टीम तो ये बहुत तगड़ी बना रहे है और सबसे बड़ा पॉइंट अगरा T20 वोल कप इंडिया में ही है तो हमारे पास फिर से जीतने की golden opportunity है तो आपको ये गंबीर और सूर्य की जोड़ी कैसी लग रही है हमें comment section पे जरूर बताना